मेरे प्यारे देश स्वासियों, अब मन की बात में मैं एक ऐसे विशे पर बात करूँगा, जिसमें आपको आनन्द भी आएगा, गर्व भी होगा, और मन कहर उठेगा, वा भाई वा, दिल खुश हो गया। देश के सबसे पुराने साइन्स इंस्टिटूशन्स में से एक बैंगलोरु का इंडियन इंस्टिटूट अब साइन्स यानि आयाई एससी एक शांदार मिशाल पेश कर रहा है। मन की बात में मैं पहले इसकी चर्चा कर चुका हूँ कि कैसे इस संस्थान की स्थापना के पीशे भारत की दो महान विभूतियां जमसेज्जी ठाटा और स्वामी विवेकानन की प्रेणा रही है। तो आपको और मुझे आनंद और गर्व दिलानानी बात यह है कि साल 2022 में इस संस्थान के नाम कुल 145 पेटन्स रहे हैं। इसका मतलब है हर पांच दिन में दो पेटन्स एक रेकोर्ड अपने आप में अधभूत है। इस सफलता के लिए मैं IISC की टीम को भी बढ़ाई देना चाहता हूँ। साथियों आज पेटन्स फाइलिंग में भारत की रेंकिंग साथवी और ट्रेड मार्स में पांच वी है। स्रिप पेटन्स की बात करें तो पिछली पांच वर्सों में इसमें करीब 50 प्रतिशत की वृद्धी हुई है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भी भारत की रेंकिंग में जवर्दस सुधार हुआ है। और वो चालीस में पर आप पहुची है। जबकि 2015 में भारत ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 80 नंबर के भी पीछे था। एक और दिल्चस्प बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। भारत में पिछले 11 वर्षों में पहली बात डॉमेस्टिक पेटेंट फाइलिंग के संख्या फॉरेन फाइलिंग से अधिक देखी गई है। ये भारत के बढ़ते हुए वैज्ञारी सामरत को भी दिखाता है। साथियों हम सभी जानते हैं कि 21 सदी की ग्लोबल एकोनमी में नौलेज ही सर्व परी है। मुझे विश्वास है कि भारत के टेकेड का सपना हमारे इनोवेटर्स और उनके पेटेंट्स के दम पर जरूर पुरा होगा। इससे हम सभी अपने ही देश में तयार वर्ल्ड क्लास टेक्लोलोजी और प्रोडक का भरपुर लाब ले सकेंगे।